falooda kulfi तो सभी को बहुत पसंद आती है और ये फालूदा मैंने घर पे ही बनाकर तैयार करा है। साथ ही बनाई है मटका कुल्फ़ी, जिसमें ना तो मैंने मावा का यूज़ करा है, ना ही मिल्क पाउडर का। सिर्फ तीन चीज़ों का यूज़ कर कर हमने ये मटका कुल्फ़ी और फालूदा तैयार करा है। तो hello friends, welcome to food junction by neha. तो स्टार्ट करते हैं समर स्पेशल रेसिपी में मटका कुल्फ़ी की रेसिपी। देखिए, जिसके लिए गैस पर एक पैन रख लिया है और इसमें ऐड कर लेंगे हम आधा लीटर दूध। अगर आप इसे कप से मेज़र करेंगे तो ये दो कप दूध है। कोशिश करिएगा दूध फुल क्रीम दूध हो, और अगर आपके पास उबला हुआ दूध है तो आप उसे मलाई के साथ ही लीजिएगा। चलिए, जब तक दूध उबलेगा तब तक हम यहाँ पर चीनी को कैरेमलाइज़ कर लेते हैं। और चीनी को हम कैरेमलाइज़ इसलिए कर रहे हैं क्योंकि मटका कुल्फ़ी का जो कलर होता है ना, वो इसी कारण से ब्राउनिश होता है। देखिए, मैंने यहाँ पर 200 ग्राम चीनी ली है, मतलब जितना दूध लिया था उसका वन थर्ड हमें चीनी लेनी है और इसमें दो चम्मच पानी डालकर हम इसको इस तरीके से मिक्स करने लगेंगे। तो फ्रेंड्स, पहले ये चीनी एकदम हार्ड हो जाएगी और उसके बाद लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट होने लगेगी। यहाँ देखिए, दूध भी अच्छे से पक रहा है और चीनी भी पूरी तरीके से मेल्ट हो गई है और आप इसका कलर भी देख रहे हैं। इससे ज़्यादा हमें चीनी को नहीं पकाना है, वरना चीनी जल जाएगी और कुल्फ़ी में टेस्ट ख़राब हो जाएगा। चलिए, अब चीनी भी तैयार है और दूध भी पक चुका है, तो यहाँ पे अब हम इसे मिक्स कर लेते हैं और दूध हमें थोड़ा-थोड़ा कर कर डालना है। आप देख सकते हैं इसमें बहुत ज़्यादा उबाल आने लगते हैं और अगर आपने एक साथ सारा दूध डाल दिया तो दूध उबलकर बाहर आ सकता है। तो आप जब भी इस तरीके से आइसक्रीम बनाएं तो कढ़ाई बड़ी ही लीजिए। चलिए इसको मिक्स कर लेते हैं और अब इसे हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। एक बार चीनी को घुलने देते हैं, फिर हम इसमें ऐड करेंगे इसका तीसरा इंग्रेडिएंट। यहाँ देखिए, इसमें एक उबाल आ चुका है और अब बारी है इसमें कॉर्नफ्लावर ऐड करने की। तो मैंने यहाँ पर सिर्फ दो चम्मच कॉर्नफ्लावर लिया है, जिसको हम ठंडे पानी में मिक्स कर लेंगे और उसके बाद दूध में ऐड करेंगे। कॉर्नफ्लावर ऐड करते समय इस बात का ध्यान ज़रूर रखें कि पहले इसे ठंडे पानी में मिक्स कर लें और उसके बाद ही दूध में ऐड करें, वरना इसके लम्स पड़ जाते हैं, मतलब गुठलियाँ आ जाती हैं। और कॉर्नफ्लावर डालने के बाद इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, सिर्फ पाँच से दस मिनट। और देखिए, यहाँ पे फ्लेवर को एनहांस करने के लिए मैं यहाँ पर दो छोटी इलायची का यूज़ कर रही हूँ और दूध काफ़ी हद तक गाढ़ा हो गया है। चलिए गैस की फ्लेम बंद कर देते हैं। और हाँ, एक बात और दोस्तों, कॉर्नफ्लावर डालने के बाद हमें इस दूध को लगातार चलाते रहना है। देखिए दोस्तों, दूध ठंडा हो गया है और काफ़ी गाढ़ा भी हो गया है। और इसे जमाने से पहले हमें इसमें एक काम और करना है, इसे कर लेना है हमें मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र और इसको एक बार चर्न कर लेना है। इस तरीके से जब आप कुल्फ़ी बनाएंगे तो वो काफ़ी सॉफ्ट बनेगी और खाने में बिल्कुल भी हार्ड नहीं लगेगी। देखिए मैंने इसे एक बार चर्न कर लिया है और अब आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। पहले कितना थिक था और अब एकदम फ्लोइंग हो गया है। और यहाँ पे हम देखिए मटका कुल्फ़ी बना रहे हैं, इसलिए मैंने कुछ मटके लिए हैं और कुछ इस तरीके से मोड़ ले लिए हैं। अगर आपके पास ये सब नहीं है तो आप इसे स्टील के ग्लास में भी जमा सकते हैं। तो चलिए इसको पोर कर लेते हैं और फिर मैं आपको दिखाती हूँ। और हाँ दोस्तों, आप इस कुल्फ़ी को पेपर कप्स में भी जमा सकते हैं। देखिए ऊपर से गार्निश करने के लिए मैंने यहाँ पर थोड़े से बादाम और पिस्ते का यूज़ करा है और इसको कवर कर देंगे इस तरीके से सिल्वर फॉइल से, ताकि जब हम इसे फ्रीज़ करें ना तो आइस क्रिस्टल इसके ऊपर ना जमे। और हल्का सा कट लगाकर हम इस पर स्टिक लगा देंगे। तो चलिए इसको फ्रीज़ करने के लिए रख देते हैं और अब हम तैयार कर लेते हैं कुल्फ़ी के लिए फालूदा। तो यहाँ पर एक बाउल में मैंने लिया है हंड्रेड ग्राम्स कॉर्नफ्लावर। आप इसकी जगह अरारोट भी ले सकते हैं। देखिए कॉर्नफ्लावर एकदम फीका होता है तो मैं इसमें दो चम्मच चीनी का यूज़ कर रही हूँ। ये शुगर पाउडर है, आप इसमें साबुत चीनी भी डाल सकते हैं। और अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो पहले मैंने एक कप पानी डाला है, उसके बाद एक या डेढ़ कप पानी और ऐड करेंगे। तो पहले इसको मिक्स कर लेते हैं और जब आप इसे मिक्स करेंगे ना तो आप फील करेंगे कि ये मिक्स नहीं हो रहा है क्योंकि ये थोड़ा सा हार्ड हो जाता है। पर आप इसे आराम से मिक्स कर लीजिए और इसमें आप एक कप पानी और ऐड कर लेते हैं। इसे हमें बिल्कुल पतला सा घोल बनाना है। तो देखिए इस तरीके से एकदम लिक्विड बैटर तैयार हो जाएगा। तो इसको अभी साइड रख देते हैं और बाकी की तैयारियां भी कर लेते हैं। यहाँ देखिए मैंने एक बड़ा बाउल ले लिया है और इसमें ऐड कर लेंगे हम खूब सारे आइस क्यूब्स और पानी। पानी एकदम ठंडा होना चाहिए, तभी इसमें जो falooda है ना वो आसानी से बन पाएगा। चलिए इसे भी हम साइड रख देते हैं और आज हम falooda देखिए इस सेब वाले सांचे में बनाएंगे, जिसके लिए मैंने बिल्कुल बारीक वाली जाली का यूज़ करा है, क्योंकि मोटी वाली जाली का यूज़ करने से falooda मोटा बनता है, खाने में अच्छा भी नहीं लगता। आपके पास अगर ये नहीं है तो इसकी जगह जो कपड़े वाले पाइपिंग बैग आते हैं ना, आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो आइए गैस पर एक पैन रख लेते हैं, इसमें ऐड कर लेते हैं ये कॉर्नफ्लावर वाला बैटर और सिर्फ तीन से चार मिनट में ये बैटर ठीक हो जाएगा, एकदम वैसलीन जैसा लगने लगेगा। तो चलिए इसको लगातार चलाते रहना है। और आप सोचेंगे मैं ऐसा क्यों बोल रही हूँ कि ये वैसलीन जैसा हो जाएगा, तो मैं आपको दिखाती हूँ। इसको बस हमें लगातार चलाते रहना है। देखिए थिक होना शुरू हो गया है और बहुत ही जल्दी ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है। जो थिक बैटर बनेगा वो एकदम ट्रांसपेरेंट बनेगा। देखिए बिल्कुल थोड़ा सा ही पानी रह गया है और बाकी जो है वो एकदम थिक हो गया है।
तो चलिए हमारा थिक बैटर तो तैयार हो गया है और अब बारी है फालूदा बनाने की। फ्रेंड्स, फालूदा बहुत ध्यान से बनाना होता है क्योंकि ये जो थिक बैटर है ना, ये बहुत ही ज़्यादा गर्म होता है और गरम गरम में ही हमें फालूदा भी बनाना होता है, वरना ये सूख जाएगा और फालूदा अच्छा नहीं बनेगा। तो गैस की फ्लेम कर देते हैं बंद और इसको ट्रांसफ़र कर लेते हैं सेब वाले सांचे में। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लग रही है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक के बटन को प्रेस करिएगा और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए, अब हम इसे ठंडे पानी में इस तरीके से निकाल लेंगे। ठंडे पानी में निकालने से ये होता है कि फालूदा आपस में चिपकता नहीं है और बिल्कुल खिला खिला बनता है। आप देख पा रहे होंगे कि फालूदा एकदम एक सार निकल रहा है, मतलब टूट नहीं रहा और लंबा लंबा निकल पा रहा है। तो बहुत ही बढ़िया, बहुत ही जल्दी ये फालूदा बनकर तैयार हो जाता है। मार्केट से भी अच्छा फालूदा अब आप घर में बना सकते हैं। तो इन समर्स एक बार इस मटका कुल्फ़ी फालूदे की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। देखिए कितना बारीक और कितना बढ़िया फालूदा बना है। तो चलिए फालूदा तो हमने बनाकर तैयार कर लिया है और अब कुल्फ़ी को भी चेक कर लेते हैं। तो नेक्स्ट डे देखिए मैंने कुल्फ़ी को निकाल लिया है और ये एकदम परफेक्ट जमी है। इसको कट कर लेते हैं छोटे-छोटे पीसेस में और उसके बाद हम इसकी फालूदा प्लेट तैयार करेंगे। इस कुल्फ़ी को बनाने के लिए ना तो हमने मावा यूज़ करा है, ना ही मिल्क पाउडर और ना ही ब्रेड। बहुत ही कम सामान में ये कुल्फ़ी बनकर तैयार हो गई है, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रही है। कलर भी आप देख सकते हैं कितना परफेक्ट आया है। इसको गार्निश कर लेते हैं बादाम से और आप चाहें तो इसे इस तरीके से भी सर्व कर सकते हैं। पर आज हम बनाने वाले हैं falooda kulfi, जिसके लिए मैंने दो पीसेस को अलग कर लिया है। इसके ऊपर डालेंगे अपने फ्रेश बनाए हुए फलूदे और इस फलूदे को और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए मैं यहाँ पर रूह अफ़ज़े का यूज़ कर रही हूँ, जिसका फ्लेवर falooda kulfi में बहुत ही बढ़िया आता है। गार्निश कर लेते हैं कटे हुए बादाम से और देखिए मिनटों में हमारी ये falooda kulfi की प्लेट बनकर तैयार हो गई है। घर के सामान से बिल्कुल आसानी से ही हमने इसे बनाकर तैयार करा है। चलिए इसको टेस्ट भी कर लेते हैं, जो कि बहुत ही टेस्टी बनी है। तो आप भी इन समर्स इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। मुझे यकीन है जब आप इसे घर पे बनाएंगे तो सभी को ये बहुत पसंद आएगी। चलिए बाकी की कुल्फ़ियाँ भी देख लेते हैं कैसी जमी है। तो यहाँ देखिए बाकी की जो कुल्फ़ियाँ हैं वो भी बहुत ही परफेक्टली जम गई हैं। मैं आपको स्पून से चेक करके दिखाती हूँ और ये देखिए कितनी परफेक्ट जमी है। आप इसे मटका कुल्फ़ी की तरह भी सर्व कर सकते हैं और falooda kulfi की तरह भी। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको आज की ये रेसिपी कैसी लगी। देखिए फ्रेंड्स, आप लोग मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो कर सकते हैं with the same ID food junction by neha.
इसी तरह आप लोग मुझे सपोर्ट करते रहिए और मैं आपके लिए न्यू न्यू रेसिपीज़ लाती रहूँगी। फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में एक और मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।